नमस्कार, स्वागत है आपका। मैं हूँ aarti. कर्नाटक विधानसभा चुनाव जैसे जैसे नजदीक आ रहे हैं, congress और BJP के बीच जुबानी जंग उतनी ही तीखी होती जा रही है। मंगलवार को कर्नाटक पहुंचे PM modi ने Rahul Gandhi पर जमकर निशाना साधा और उनका मजाक उड़ाया। दरअसल Rahul Gandhi ने कहा था कि अगर उन्हें संसद में 15 मिनट बोलने का मौका मिले तो मोदी उनके सामने बैठ भी नहीं पाएंगे। अब देखिए मोदी ने किस तरह से इस रैली में राहुल को जवाब दिया।
congress अध्यक्ष जी ने हाल ही में मुझे एक चुनौती दी। उन्होंने कहा, अगर मैं संसद में 15 मिनट बोलूंगा तो मोदी जी बैठ भी नहीं पाएंगे। ये उन्होंने मुझे चुनौती दी है और मैं बैठ नहीं पाऊंगा ये सुनकर तो मुझे याद आता है, वाह क्या सीन है। congress के श्रीमान अध्यक्ष जी, आपने सही फरमाया है, हम आपके सामने नहीं बैठ सकते। आप तो नामदार है, नामदार, और हम कामदारों की क्या हैसियत कि हम आपके सामने बैठ पाएं। अरे आप तो नामदार हैं, हम तो कामदार हैं, हम तो अच्छे कपड़े भी नहीं पहन सकते हैं, आपके सामने बैठने का हमें हक कहां से हो सकता है। लेकिन नामदार, आपकी इस बातों से मुझे चोट नहीं पहुंचती है, क्योंकि हम लोगों ने सदियों से ये झेला है, नामदारों के जुल्म झेलते झेलते आए हैं, और इसलिए आपकी ऐसी किसी बात से हम हताहत नहीं होते हैं, हम झेलने की ताकत बढ़ाते चले जा रहे हैं। मोदी जी को छोड़ो नामदार, इस कामदार की क्या, ठीक है हम तो है कामदार है, लेकिन एक काम करो, आप इस चुनाव अभियान के दरमियान कर्नाटक में आपको जो भाषा पसंद हो उस भाषा में, हिंदी बोल सके तो हिंदी, अंग्रेजी बोल सके तो अंग्रेजी, आपकी माताजी की मातृभाषा बोल सके तो मातृभाषा, आप 15 मिनट हाथ में कागज लिए बिना कर्नाटक की आपकी सरकार की अचीवमेंट्स, सिद्धियां 15 मिनट कर्नाटक की जनता के सामने बोल दीजिए।